ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको सोमवार का बहुत ही अच्छा उपाय बता रहा हूँ। सोमवार भगवान शिव की आराधना का दिन है। इस दिन भोलेनाथ का आशीर्वाद पाने के लिए लोग व्रत रखकर उनकी उपासना करते हैं। धार्मिक मान्यताओं की माने तो सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा का विशेष महत्व है। इस दिन भगवान शिव को विशेष चीजें अर्पण करनी चाहिए, जिससे जातकों की शीघ्र मनोकामना पूरी हो जाती है। सोमवार के दिन भगवान शिव का आशीर्वाद पाने के लिए उनकी उपासना की जाती है। अगर सोमवार के दिन भगवान शिव की सच्चे मन से पूजा की जाए तो सारे कलेशों से मुक्ति मिल जाती है और मन की मुरादें पूरी होती हैं। सोमवार के दिन अगर अष्टमी पड़ती है तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। आज मैं आपको कुछ उपाय बताऊंगा, यह उपाय आपको करने हैं। बच्चे कहना नहीं मानते, पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है या धन प्राप्ति या प्रत्येक कार्य में रुकावटें आ रही हैं, तो आपको ये उपाय करने चाहिए। सबसे पहला उपाय, सोमवार के दिन भगवान शिव जी का पंचामृत से अभिषेक करना चाहिए। इसके बारे में सभी लोग जानते भी हैं। सोमवार के दिन भगवान शिव जी का जब पंचामृत से अभिषेक कर रहे हो तो उसमें केसर डाल करके अभिषेक करना चाहिए। इससे हर मुराद पूरी होती है। दूसरा उपाय, इस दिन भगवान के सामने आटे का चौमुखी दीपक बना करके और शिव गायत्री मंत्र का पाठ करना चाहिए। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। अगर बच्चे कहना नहीं मानते या संतान प्राप्ति में परेशानी आ रही है तो कमल का पुष्प लेकर के भगवान शिव जी को अर्पण करना चाहिए। इससे मनोकामना शीघ्र पूरी हो जाती है। सात बेलपत्र पर जो बगल की पत्तियां हैं उन पर केसर का चंदन लगाएं और बीच वाली पत्ती है उस पर सफेद चंदन से गौरी शंकर लिखें। गौरी शंकर लिख करके और यह बेलपत्र भगवान शिव को अर्पण कर देना चाहिए। ऐसा करने से जो आपके मन में इच्छा होगी वह मनोकामना पूरी हो जाती है। सोमवार के दिन अपने हाथ से आटे का प्रसाद बनाएं, आटे का चूरमा बनाएं, उसके पांच पिंडी बनाएं। एक पिंडी से भगवान शिव को भोग लगाना चाहिए, बाकी चार पिंडी प्रसाद के रूप में सभी को बांट देनी चाहिए और आपको भी प्रसाद लेना चाहिए। इससे हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। गंगा जल में इस दिन थोड़ी सी भस्मी, एक बेलपत्र और थोड़े से अक्षत, चावल और गेहूं के दाने अंदर डाल करके उससे भगवान शिव जी का अभिषेक करना चाहिए। इससे भगवान शिव प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। जब शिवलिंग पर चावल गिर जाएं तो जो महिला उन चावलों को शिवलिंग से उठा करके लाती है और उन्हें खाती है तो उनको पुत्र की प्राप्ति होती है।
बहुत ही अच्छा उपाय है। तो इस दिन आप जो भी उपाय करेंगे उनका विशेष फल आपको मिलने वाला है। भगवान के सामने आप पत्ते पर इकतीस चावल के दाने रख करके शिवलिंग पर अर्पण कर दें, ओम नमः शिवाय लिख करके, और जो इन चावलों को संभाल करके अपने घर में रखता है उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।